नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में जो युद्ध हुआ था तो उसमें देखा गया था कि सुसाइडल ड्रोन का क्या महत्व है। स्पेशली दोस्तों, ये एयर डिफेंस सिस्टम को भी डिस्ट्रॉय करने के अंदर कामयाब हुए थे। तो ऐसे में दोस्तों, इंडिया की एक प्राइवेट कंपनी जो कि बेंगलुरु बेस्ड है, उसने Israel की एक फर्म के साथ में कॉन्ट्रैक्ट किया है ऐसे ही सुसाइडल ड्रोन को बनाने के लिए। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो दोस्तों, बेंगलुरु बेस्ड एक डिफेंस कंपनी ने दो एग्रीमेंट साइन किए हैं Israel बेस्ड एक कंपनी के साथ में, जिसमें यह स्पेस कैमरा टेक्नोलॉजी का भी प्रोडक्शन करेगी और साथ ही लोइटरिंग म्यूनिशन, जिसे सुसाइडल या फिर Kamikaze Drone भी कहते हैं, उसे भी बनाएगी। तो दोस्तों, ये बेंगलुरु बेस्ड अल्फा एलसेक कंपनी है, जो कि दोस्तों जॉइंट वेंचर कंपनी है अल्फा डिजाइन प्राइवेट लिमिटेड के साथ में, जो कि डायरेक्ट सप्लायर है बहुत से डिफेंस इक्विपमेंट की आर्म्ड फोर्सेस को। और इसने कॉन्ट्रैक्ट किया है Israel की Elbit सिक्योरिटी सिस्टम के साथ में, और ये कॉन्ट्रैक्ट किया गया है इन दोनों के रिलेशनशिप को आगे बढ़ाने के लिए और साथ ही स्काई स्ट्राइकर लोइटरिंग म्यूनिशन को इंडिया में बनाने के लिए। और इस लोइटरिंग म्यूनिशन के प्रोडक्शन के लिए अल्फा एलसेक्स का प्लान है कि वह अपने इंफ्रास्ट्रक्चर का ही इस्तेमाल करेगी, जो ऑलरेडी ये अनमैन्ड एरियल व्हीकल प्रोग्राम के लिए इस्तेमाल कर रही है। और साथ ही इसराइली कंपनी Elbit सिस्टम भी ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करेगी फॉलो ऑन एग्रीमेंट के तहत। और जहां तक दोस्तों इस स्काई स्ट्राइकर की हम बात करें, जो ये यूएवी है, ये दोस्तों इस तरह का सिस्टम है कि ये लोकेट कर सकता है, एक्वायर कर सकता है जो इसे दिशा निर्देश दिए जाते हैं ऑपरेटर के द्वारा टारगेट के बारे में, और इसके अंदर एक वारहेड इसकी बॉडी के अंदर इंस्टॉल रहता है और ये हाई प्रिसीजन परफॉर्मेंस देता है, यानी कि बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ में स्ट्राइक करता है। और Elbit सिस्टम के हिसाब से ये माना जाता है कि स्काई स्ट्राइकर ड्रोन के अंदर इलेक्ट्रिक प्रोपल्शन सिस्टम ऐसा है कि इसका कोई भी शोर ज़्यादा नहीं होता, यानी कि इसका एकॉस्टिक सिग्नेचर नहीं होता, सबसे कम रहता है। इसीलिए जो कोवर्ट ऑपरेशन होते हैं या फिर लो एल्टीट्यूड ऑपरेशन होते हैं और जो छिपकर ऑपरेशन किए जाते हैं, उसके लिए ये बहुत ही अच्छा रहता है। यानी कहने का मतलब ये है कि ये साइलेंट, इनविजिबल और सरप्राइज अटैकर है, और यही कारण है कि इसका प्रिसीजन भी बहुत ज़्यादा रहता है, इसकी रिलायबिलिटी भी बहुत ज़्यादा है, और इसी के साथ हमने मॉडर्न बैटलफील्ड में अगर एडवांटेज चाहिए तो इसका हमें इस्तेमाल करना चाहिए। इसके अलावा इसने Elbit सिस्टम के साथ में एक और एग्रीमेंट साइन किया है, जो कि दोस्तों इसके स्पेस कैमरास और टेक्नोलॉजी के फेस प्रोडक्शन के लिए है। और अब ये company Elbit system electro optics के जो कैमरा वगैरह बनते हैं या जो इसकी टेक्नोलॉजी होती है, उसका इंडिया के अंदर ही प्रोडक्शन करके सैटेलाइट प्लेटफॉर्म के साथ में इंटीग्रेट करने का काम भी करेगी। और जहां तक दोस्तों इस स्पेस रिमोट सेंसिंग टेक्नोलॉजी की बात है, तो इसका इस्तेमाल बहुत सी जगह पर होता है। स्पेशली दोस्तों इसकी एप्लीकेशन अगर हम कहें तो सिविलियन एप्लीकेशन भी बहुत ज़्यादा है। इंफ्रास्ट्रक्चर मॉनिटरिंग के अंदर, प्लानिंग के अंदर, एग्रीकल्चर के अंदर, होमलैंड सिक्योरिटी, डिफेंस एप्लीकेशन के अंदर इसका इस्तेमाल होता है। अब ये दोनों कंपनीज मिलके ये सर्विस अपने कस्टमर को देंगी प्राइवेट सेक्टर के तहत। तो ऐसे में दोस्तों ये प्राइवेट सेक्टर का एक बहुत बड़ा कदम है और इससे न केवल इंडिया के अंदर टेक्नोलॉजी आएगी, बल्कि इससे दोस्तों हमें आर्थिक रूप से भी फ़ायदा मिलेगा। धन्यवाद, जय हिंद।